नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Sagar YouTube channel. मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Android smartphone में Tor browser चला सकते हैं। Tor browser की फुल फॉर्म होती है the onion router और इसको जो हैकर्स होते हैं, जो पेनिट्रेशन टेस्टिंग करते हैं या जो लोग अपनी आइडेंटिटी नहीं दिखाना चाहते अपने सर्विस प्रोवाइडर को या किसी भी कारणवश वो अपनी आईपी छुपाना चाहते हैं, ऐसे लोग Tor browser का इस्तेमाल करते हैं। मैंने Tor browser के ऊपर एक अलग वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने डिटेल में बताया था कि Tor browser क्या होता है। मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उसे क्लिक करके आप Tor browser के बारे में और ज़्यादा जान सकते हैं। फिर भी मैं आपको एक क्विक रिकैप देने वाला हूँ कि जो Tor browser होता है वो बहुत सारी आईपी की चेन बनाता है। आपकी रियल आईपी, फिर एक और आईपी, फिर एक और आईपी, ऐसे अलग अलग आईपीज़ के सर्किट बना देता है, जिससे आपकी आईडी को वो आपकी आईपी और आपकी आईडी जो आइडेंटिटी है उसको hide कर देता है। जैसे कि इसका नाम बताता है the onion router, जैसे प्याज के अलग अलग छिलके होते हैं, उनकी अलग अलग तह होती हैं, लेयर्स होती हैं, ऐसे ही ये आईपीज़ के लेयर में आपकी आइडेंटिफिकेशन को छुपाता है। तो अगर आप Android में Tor browser use करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा और वहाँ पर आपको लिखना होगा ऑरबॉट। तो जैसे हम यहाँ लिखेंगे ऑरबॉट, ठीक है, इसको सर्च कीजिए। तो यहाँ पर हमें दो एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, पहली तो ऑरबॉट और दूसरी ऑरफॉक्स। तो जो ऑरबोट है वो प्रॉक्सी विद Tor है और जो Orfox है वो Tor browser जो हम इस्तेमाल करेंगे। ध्यान दें कि ये दोनों ही चीज़ें आपको इंस्टॉल करना ज़रूरी है। तो जैसे कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है वो ऑरबोट है, ये प्रॉक्सी विद Tor है, हमें ये भी इंस्टॉल करना है। और यहाँ पर ये Orfox browser है, हमें ये भी इंस्टॉल करना है। ये दोनों चीज़ें मैंने पहले से ही इंस्टॉल की हुई हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हमें क्या करना होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी होम स्क्रीन पर दो आइकन हैं। हम पहले आइकन को क्लिक करेंगे जो ऑरबोट नाम से है। इसको क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर देखेंगे एक स्टार्ट बटन मिलेगा, इसको हम स्टार्ट दबा देंगे और यहाँ पर ये स्टार्ट होते ही यहाँ पर आईपी के सर्किट्स बनने शुरू हो जाएंगे। अभी ऑरबोट स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो जैसे ये स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद हम सर्व करना शुरू करेंगे। देखिए तो ये स्टार्ट हो चुका है। अब इसे हम होम बटन से मिनिमाइज़ कर देंगे और अपना Orfox browser खोल लेंगे। अब इस browser से हम कुछ भी सर्व कर सकते हैं एनोनिमसली। अब यहाँ पर चेक करने के लिए ज़रा हम देखते हैं कि अपनी हमारी आईपी क्या है। तो what is my IP लिखेंगे और देखेंगे कि हमारी आईपी ये क्या बताता है। मैं फ़िलहाल उड़ीसा में हूँ, देखते हैं ये कहाँ की लोकेशन बताता है और कौन सी आईपी बताता है। पहले चेक कर लेना अच्छा होता है, तो वही हम चेक कर रहे हैं। इससे आपको भी पता चल जाएगा कि Tor browser सही से काम कर रहा है या नहीं। वैसे अगर आप ऊपर से नीचे स्लाइड करेंगे तो और इस ऑरबोट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई दे जाएगा कि ये काम कर रहा है, क्योंकि स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है तो स्टॉप आप उसी चीज़ को कर सकते हो जो चल रही हो, ठीक है। चलिए, तो what is my IP पे हमने सर्च किया और इसका जो सर्च इंजन है वो गूगल नहीं है, यहाँ पर डक डक गो है। कोई बात नहीं, हमें तो सिर्फ वेबसाइट से मतलब है। चलिए, तो ये what is my IP address वाली वेबसाइट पर जाते हैं और देखते हैं कि हमारी आईपी एड्रेस क्या बता रहे हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं आ, हमारी आईपी एड्रेस है nine one one two one seven seven three seven और I S P O V H S A S services Tor exit node. तो यहाँ पर कोई भी हमारी जो लोकेशन वो है नहीं बता रहा है। तो आप ये मानकर चलिए कि आप सक्सेसफुली Tor browser को कॉन्फ़िगर कर चुके हैं और Tor browser का इस्तेमाल कर रहे हैं। आई होप आपको पता चल गया होगा कि Android में आप Tor browser को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपके क्वेश्चंस और क्वेरीज या क्वेश्चन जो भी आप पूछना चाहें उसके आंसर दूं। अगर आप नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.